है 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 फिर से आप सभी का एक बार बहुत-बहुत स्वागत है तो यह वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम बाकी के जो भी रेडियो बटन से उनको सिलेक करके स्ट्राटेजी को अपने हिसाब से कॉन्फिगर कर सकते हैं पिछले वीडियो मैंने आपको बताया है सिलेक्शन कैसे करना है टाइम कैसे करना है टार्गेट और स्टॉप लॉस कैसे लगाना है रेंजिस को कैसे फिल्टर कर आपके account में trades हो इसके हिसाब से तो real market trading select कीजिए अगर आपको हमारा जो एक smart risk management system में आपको अपने इस खुझ से quantity decide नहीं करनी बड़ आपको सिर्फ एक risk बताना है कि कितना भी market side हो जाए कुझी हो जाए मेरा 400 रुपे ज़्यादा लॉस ना हो तो मारा smart risk management system यूज़ कीजिए अगर आप चाहते हो कि हर option में आपके predefined जो भी quantity है number of lots है उसे सबसे trading हो तो आप यहाँ पर number of lots एंटर कर सकते हैं याद रखे number of lots ही एंटर करना है ना कि total quantity 20 रुपे का 20 quantity का lot होता है तो अगर आपको 40 से trade करना है तो सिर्फ दो एंटर कीजिए तो दो लॉट से trading होगी चालीस एंटर करोगे तो चालीस लॉट से trading होगी next हमारा जो option है वह है fix quantity और increasing quantity के बीच fix quantity का मतलब होता है कि हर counter trade मान लो अगर long breakout होता है long trade लेता है software लेकिन index नीचे गिर जाता है और फिर से call option में short breakout हो जाता है तो अगर आपको selling mode में चला रहा है और short breakout को आपको same quantity यानि दो lot से ही करना है तो fix quantity में जाए अगर आप चाहते हो कि दूसरा trade की first trade का SL लोन के बाद जो second trade हो वो चार lot से हो या quantity increase करके हो तो आप increasing quantity वाला mode select कीजिए beginners के लिए advisable रहेगा कि fix quantity mode पे जाओ और software को use करो next जो हमारा option है वो single target और continuous mode के बीच में है single target mode मतलब एक बार target होने के बाद उस option में ट्रेडिंग नहीं होगी continuous mode में माल लो एक बार आपका target अचीव कर लेता है और फिर से range में आके range को break करता है तो फिर से trade लेगा until and unless आपका number of trades ये max trades तक पहुँचे नहीं beginners के लिए again single trade mode advisable है next हमारा option है selling enable या only buying mode में option selling के लिए सबको बताई कि एक बहुत ज्यादा तकड़ा margin चाहिए होता है writing के लिए काफी ज्यादा margin requirement की जरूरत होती है तो ये margin requirement के से tackle करने के लिए हमने सिर्फ एक only buying mode रखा है कि जिसमें आपको अगर options को sell नहीं करना सिर्फ long breakouts पर buy करना है आपके पास margin कम है तो only buying mode में चलाए अगर आपके पास एक लाग से ज्यादा है मतलब जो selling के लिए margin required होता है उतना है तो आप selling enable कर सकते हो तो short breakout पर option sell भी हो जाएगा नेक्स्ट हमारा जो mode है book profit and trailing SL या फिर exited target advisable है book profit and trailing SL mode में चलाओ ता कि जब रम भी rally करते option जब 100 रुपला option 200-300 हो जाता है जीरो तक आ जाता है तो आप वो movement को catch कर पाओ अगर आप exited target mode select करते हो तो यह जो भी target अचीव करता है हमाँ पे सारे lot से profit book हो जाएगा अगर आप profit and trail SL करते हो तो सिर्फ 50% of the quantity मतलब हमने यहाँ पे दो और ऐसे इसको configure किया जाता है अगर आपको यह software पसंद आ रहा है अगर आपको ऐसी कोई चीज आपके अकाउंट में try करनी है तो नीचे description में मेरा contact info है मुझे contact कीजिए और मैं आपको दो दिन का free trial देपाऊंगा नेक्स्ट आपको जो step बनता है यहाँ पे client ID डाल दो आपका एलिस लुका password डाल के starter logo पे click कर दो और यह parameters के इसाप से software आपके अकाउंट में trading करना start कर हो जाएगा याद रखे options का percentage risk होता है वो cash segment से बहुत ही ज्यादा होता है जैसे मैंने बताया 100 रुपे का stock बहुत ज्या क्या होता है डेल्टा क्या होता है बीटा क्या होता है premium DK कैसे करता है time के साथ expires कब होती है spot से कितना दूर strike लेना चाहिए आपको नहीं पता तो options theory के बारे में थोड़ा पढ़िए सीखे YouTube इंटरनेट पे बहुत सारे blogs या content available है जिससे आप सीख सकते हो अगर आपको content के लि बहुत ज्यादा होता है बस क्लाइंट एडी पासवर डाल के अलको को स्टार कीजिए अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते एगले वीडियो में तब तक के लिए thank you take care और happy trading लपले शानी हो पासवर शाल के लिए शेयर के सक्वावब कीजिए बसक्ते पासओर अबदा रख सोब पासब कीजिए चैनल के अभले दोस्तों के लिए जाई हों होगदावर तक कीजिए आपकीजिए नहीए अफै